हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Altime C F cough syrup के बारे में। आज हम बात करेंगे कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसे कब एवं कैसे सेवन करनी चाहिए, इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए, यह किस प्रकार काम करता है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो बने रहें हमारे इस चैनल Dawa Jankari Dost पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि हम आपके लिए इसी तरह की और भी दवाओं की जानकारी लेकर आते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपनी के बारे में। तो इसे S H pharmaceuticals limited company ने बनाती है, जो बहुत ही अच्छी कंपनी है। और अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसमें कौन कौन से कंटेंट मिले हुए हैं। तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोक्लोराइड दस एम जी, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट दो एम जी और फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड पाँच एम जी मिला हुआ है। और अब बात करते हैं इसके एम आर पी के बारे में। तो इसका एम आर पी एक सौ एक रुपया है, जो सौ एम एल के क्वांटिटी में आता है। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में कि इसका इस्तेमाल कौन-कौन से बीमारियों में किया जाता है। तो इस दवा का मुख्य इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है और इसका इस्तेमाल बंद नाक, आँखों से पानी निकलना, खुजली, छींक की समस्या से भी राहत देता है। और अब बात करते हैं कि इसे कब एवं कैसे सेवन करनी चाहिए। तो इसे खाना खाने के साथ या खाली पेट भी लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे खाना खाने के बाद ही लिया जाए। इसे दिन में दो या तीन बार डॉक्टर के सलाह से दिया जाता है। खांसी के लक्षणों से आराम के लिए दवा के साथ साथ पर्याप्त मात्रा में गुनगुने पानी पिएं और गर्म नमकीन पानी से गरारे करें। और अब बात करते हैं इसके सावधानियों के बारे में कि इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन-कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए। तो इस दवा को लेने से पहले अगर आपको स्वास्थ्य संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या हुई हो या किडनी से जुड़ी कोई समस्या हुई हो तो आप अपने डॉक्टर को अवश्य बताएं और उन सभी दवाओं के बारे में भी बताएं जो आप पहले से सेवन कर रहे हैं। दवा का कोई खुराक न छोड़ें और इलाज का पूरा कोर्स ख़त्म करें। अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज एवं अवधि तक लेना ज़रूरी होता है, क्योंकि आपके डॉक्टर पेशेंट की स्थिति एवं बॉडी वेट के हिसाब से दवा का सही खुराक निर्धारित करते हैं। इस दवा को डायबिटीज़ के पेशेंट भी उपयोग कर सकते हैं क्योंकि यह शुगर फ्री दवा है। और अब बात करते हैं कि यह शरीर में किस तरह से काम करता है। तो Altime C F syrup तीन दवाओं का मिश्रण है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट और फेनिलेफ्रिन।
फेनिलेफ्रिन एक बंद नाक खोलने वाली दवा है जो छोटी रक्त वाहिकाओं को संकरा करके बंद नाक की समस्या से राहत दिलाती है। क्लोरफेनिरामाइन मैलेट एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों से राहत देता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोक्लोराइड कफ सप्रेसेंट है जो मस्तिष्क में कफ सेंटर के कार्य को कम करके खांसी से राहत देता है। और अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर इस दवा को सही तरीके एवं सही खुराक में लिया जाए तो इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखे जाते हैं, जैसे उल्टी होना, सिर दर्द, मिचली आना, पेट खराब होना इत्यादि इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।